उपेंद कुस्वाहा ने एस पष्ट कहा है कि भारतिय जनतापाटी जिस रास्ते चल रही है और जिस तरसे भ्रामक परचार कर रही है वो बंद करें उनकी उपलब नीत्यों मात्र यही रही है कि वो कभी इधर कभी उधर गएं मुझ की खानी पड़ी भारते जनतापाटी की बूरी तरह से करारी हार हुई नवसकार यह आपका भारत लाइब है और लगतार खबरों के इस दोड़ में आपाधापी में एक खबर जो है वो बड़ा ही महत्तोपूर्ण है जो खबर आप तक पहुँशी तो जरूर होगी लेकिन उस खबर ने आखिर संदेश क्या दिया बिहार की राजनीत के लिए य तो कहीं इस बात की तरफ तो इशारा नहीं दे रहा है कि आने वाले समय में बिहार की राजनीत किसी अलग दिशा में मूर जाएगी हम यह क्यों कह रहे हैं इसके पीशे के बयान की बात है अपने बयान सुना होगा जब राष्टिय कारेकारणी के बैठक चल रही थी उसी दोरान पत्रकारों का हुजूम लगा हुए था और बाहर निकल करके जनता दल उनाइटिट के नेता अपनी बात रख रहे थे अब यह साफ हो गया है कि ललन सिंग ही पार्टी के करता धरता होंगे यानि राष्टी अध्यक्ष होंगे तो ऐसे स्थिती में उनके विरोध कर करके आप पार्टी में रह नहीं सकते हैं तो इसका सीधा मतलब है कि या तो आपको अपनी राजनितिक जो रास्ता है उसे बदलना पड़ेगा उसकी दिसा मोडनी पड़ेगी या फिर आपको 36 कांकडा लेकर के पार्टी में रहना होगा और मुस्किल है कि ऐसा हो नहीं सकत कर ना के बाद से लגतार भयां दे रहे हालाकि इससे पहले भी वह बयां दे रहे थे उनके बयानों को उतना तरजीह नहीं दिया जा रहा हुँ यह सब बातें हमने आपको बताया लेकिन अब जबकि उन्होंने नितीश कुमार से दो तीन बाते कही थी जिस पर अमल नहीं हुआ और एक साथ अचानक से दुबारा ललन सिंग के अधक्ष बनने के बाद जो बयान आया है उपेंद कुछवाह का बयान कुछ और कहता है उपेंद कुछवाह जब NDA में थे तो NDA को ले करके उनके तरफ से बयान आया था और उस बयान ने भारते जनता पार्टी को काफी परिशान किया था जिसको ले करके भारते जनता पार्टी ने परतिक्रिया भी दी थी और वो बयान था नितीश कुमार को परधान मंत्री के उ पाला पतलना पड़ा और ये इसपस्ट होने लगा कि नितीश कुमार अब सच में पढ़ान मंत्री के रूप में नरेदर मोदी को टक कर देंगे उमीदबारी में इस बात के बाद धीरे धीरे चर्चा ही बंद हो गई क्योंकि नितीश कुमार जब लोगों से मिलने गए अलग अलग राजनितिक दलों से मुलाकात हुई तो उस मुलाकात में कोई पॉजीटिव साइन नजर नहीं आया चाहे हो जिससे भी उनकी मुलाकात हुई हो उनमें से कुछ लोगों ने कहीं बयान तो इस कुढ़नी चुनाओं के बाद और कई राजियों में चुनाओं के बाद आ गया है जिसमें आपको हमने बताया ही था कि आम आदनी पार्टी ने इस पस्त तरीके से ये बात कही है नितीश कुमार से पूछा है सवाल जदियू के लोगों से पूछा है सवाल और जो नितीश कुमार को प्रधान मंत्री का उमिदवार और दावेदार बनाने की कोशि कुर्णी चुनाव परिनाम आने के बाद कि नितीश कुमार की 17 साल की उपलब्धी क्या है वो बताएं पहले ना उनकी उपलब्धी तो मातर यही रही है कि वो कभी इधर कभी उधर गए हैं यानि कि जो बात हम लगतार कहते आ रहे हैं वो सुईकारिता की बात एक बार फि हो गई है यही कारण है कि उपेंद कुस्वाह एक बार फिर से राजनितिक ब्यक्ति के रूप में अपने आपको इस्थापित कर लिये हैं उपेंद कुस्वाहा ने पस्ट कहा है कि भारतिये जनता पाटी जिस रास्ते चल रही है और जिस तर से भ्रामक परचार कर रही है वो बंद करें सब कुछ ठीक ठाक है और नितिश कुमार प्रधान मंतरी के उमिदवारी में अपनी तैयारी शुरू कर रहे है इतना ही नहीं उन्होंने कहा कि अब जो पाटी का संगठनिक चुनाव चल रहा है इसके बाद से हम पूरी मजबूती के साथ नरेंदर मोधी को प्रधान मंतरी की कुर्सी से उतारने के लिए और भारते जन्ता पाटी की सत्ता बदलने के लिए हम काम करना शुरू करेंगे उन्होंने कहा कि आप रिजल्ट देखिये ना भारते जन्ता पाटी भले ही अपना पिट थप थपा रही है लेकिन जो रिजल्ट सामने है वो क् बेहतर प्रदसन नहीं कर पाई और MCD के चुनाव में मूँ की खानी पड़ी भारती जनता पार्टी की बूरी तरह से करारी हार हुई। उसके साथ साथ उन्हें हिमाचल प्रदेश के भी हवाला दिया। कहा कि हिमाचल प्रदेश में अपनी सारी सक्ति लगाने के बाद भी ज गुजरात में जिस तरह की बाते सामने आई वो साफ नजर आ रही है कि हम सामज़त से नहीं बिठा पाये। कहीं न कहीं हमारे कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी के अलग-अलग चुनाव लड़ने से ये मामला अटक गया और इस मामले में भारती जनता पार्टी ने जीत हासिल कर ली। लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये सपस्ट हो गया है कि भारती जनता पार्टी को मात दिया जा सकता है। अब उपेंद कुछ वहा कि ये बदली हुई जो रणिती है बदला हुआ सूर है। देखना होगा कि ये कितना अस्थाई होता है। उपेंद क रूप से एक बार फिर उपेंद कुछ वहा को कोई बड़ा जिम्मेवारी दिया जाए। इसी आसा में देखना होगा कि आगे की रणिती और भयान क्या कुछ कहते हैं। हलाकि उपेंद कुछ वहा ने अपने बयानों में बहुत नर्मिल आई है और वो पाटी और संगठन क की बात को लेकर के ललन सींग के अधक्स चुने जाने को लेकर के उनको बढ़ाई भी दे रहे हैं। एक वन देखना है और वो पाटी और भी देखना है।